माननीय सुप्रीम कोर्ट ने हस्बैंड की इस गलती की वजह से हस्बैंड को सात वर्ष के लिए जेल के अंदर भेज दिया। तो यहाँ पे अगर आप भी हस्बैंड है तो भूल कर भी ये गलती ना करे जो इस हस्बैंड ने की और जेल के अंदर जाना पड़ा। तो आपको सतर्क रहना है, इस गलती से बचना है। ये कौन सी गलती है इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, इसलिए अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए, पूरी जानकारी समझ में आ जाएगी। माननीय सुप्रीम कोर्ट का बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण निर्णय है, तो यहाँ पे आपके सौ परसेंट काम का है। तो अंत तक आपको बने रहना है और इस वीडियो को अभी से लाइक करना है, लाइक आपको जरूर करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबाना है। तो चलिए शुरू करते हैं, मेन मामले के ऊपर चलते हैं। तो मामला इस तरीके से है, माननीय सुप्रीम कोर्ट का ये जजमेंट है, इसमें ये बातें कही गई है कि 2008 के अंदर 2008 के अंदर ये होता है कि जो लड़के के पिता हैं वो क्या करते हैं, लड़की के पिता को कॉल करके बोलते हैं कि आपकी लड़की ने जहर खा लिया है, हम इसे हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं, तो आप भी आ जाइए। तो वहाँ पे सभी लोग पहुँच जाते हैं और कुछ समय के बाद में लड़की की डेथ हो जाती है, लड़की है जो ख़त्म हो जाती है। अब जो लड़की के पिता हैं वो क्या करते हैं कि लड़के के ऊपर और लड़के के जो माता पिता हैं उनके ऊपर 304 बी का मुकदमा कर देते हैं, यानी कि लड़की के जो हस्बैंड है, सास ससुर है, उनके ऊपर ये मुकदमा किया जाता है। अब ट्रायल कोर्ट के अंदर जब मामला चलता है तो ट्रायल कोर्ट के द्वारा यानी कि जो लड़की के हस्बैंड को और सास ससुर को दोषी करार दिया जाता है, सात वर्ष की सजा इनको सुना दी जाती है। अब अपील के लिए इनके द्वारा जाया जाता है हाई कोर्ट। हाई कोर्ट जाते हैं तो हाई कोर्ट के द्वारा जो हस्बैंड की सजा है उसको बरकरार रखा जाता है कि यहाँ पे हस्बैंड है जो सात वर्ष की सजा का बिल्कुल हकदार है, पर जो सास ससुर है उनको दोष मुक्त कर दिया जाता है इस सजा से, उनके एविडेंस होते हैं जिससे सास ससुर का बचाव हो जाता है। अब यहाँ पे हस्बैंड के द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट का रुख किया जाता है, माननीय सुप्रीम कोर्ट जाया जाता है, वहाँ पे अपनी बात रखी जाती है, जज साहब को कन्विंस करने की कोशिश की जाती है कि मेरा दोष नहीं है, इस लड़की ने खुद ही ऐसा किया है, ये बार बार मुझे धमकी वगैरह भी देती थी और अंत में इसने ऐसा कर लिया, तो इसका जानबूझ के प्लान था मुझे फंसाने का, मेरे परिवार वालों को फंसाने का, मेरे परिवार वाले यानी कि जो मेरे माता पिता हैं वो तो निकल चुके हैं इस केस से, हाई कोर्ट के द्वारा निकाल दिया गया क्योंकि उनका दोष ही नहीं था, तो यहाँ पे मेरा भी दोष नहीं है, मेरा नाम भी निकलना चाहिए। पर यहाँ पे हस्बैंड के पास में ऐसे कोई एविडेंस होते नहीं है, कोई एविडेंस नहीं होते हैं, केवल मुंह से बोली हुई बात होती है। यहाँ पे हस्बैंड की साइड से मुंह से बोली हुई बात को माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा नहीं माना जाता है, एविडेंस मांगे जाते हैं हस्बैंड के पास में होते नहीं है, तो जो सजा सात वर्ष की हस्बैंड को मिली उसको बरकरार रखा जाता है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा भी, और हस्बैंड को सात वर्ष के लिए जेल के अंदर भेज दिया जाता है।
तो यहाँ पे इससे आपके क्या समझ में आया, हस्बैंड ने कौन सी गलती यहाँ पे कर दी? तो देखो यहाँ पे मैं अवेयर आपको कर देता हूँ कि अगर आपकी गलती नहीं है, आप हस्बैंड है, तो आपको पहले ही सतर्क हो जाना है। आपकी वाइफ अगर आपको धमकी दे रही है सुसाइड वगैरह करने की, आपको फंसाने की, तो आपको वहाँ पे अलर्ट हो जाना है, उसका वीडियो आपको बनाना है। हो सके तो घर के अंदर सीसीटीवी कैमरेज आप लगवा दो, पुलिस के अंदर कोई साइलेंट कंप्लेंट दे दो कि मेरी वाइफ है जो इस इस तरीके की धमकी दे रही है, वाइफ के ऊपर कार्रवाई नहीं करवानी है, आपको साइलेंट तौर पे वो एप्लीकेशन देना है, उसकी रिसीविंग लेके अपने पास में रख लेना है। या फिर आप उससे अलग हो जाओ, वो इस तरीके का बर्ताव कर रही है, तो इस तरीके से आपको सतर्क होना है, सावधानियां बरतनी है। अगर आपके पास में एविडेंस होंगे, आपकी वाइफ अगर इस तरीके का कोई हादसा करती है तो आपका बचाव है जो हो जाएगा। तो यहाँ पे इस मामले में हस्बैंड ने एक गलती कर दी कि उसको अगर कोई धमकी वगैरह मिल रही थी या फिर वो वहाँ पे वाइफ गलत करने की बोल रही थी तो हस्बैंड को एविडेंस बनाने थे, पर यहाँ पे हस्बैंड के पास में जब कोई एविडेंस थे नहीं तो हस्बैंड को जेल के अंदर जाना पड़ा, जेल की सज़ा उसको हो गई, वहाँ पे सात वर्ष की सज़ा हुई। तो यहाँ पे आपके समझ में आ गया होगा, आपको एविडेंस ज़रूर बनाने हैं अगर इस तरीके की कोई घटना हो। जो रियल में ऐसी घटना करेंगे उनको ज़रूर सज़ा होगी, उनका बचाव नहीं होगा। पर यहाँ पे जो निर्दोष हैं, अगर वो बिना वजह फंस रहे हैं तो यहाँ पे उनके लिए ये बात है कि उनको एविडेंस बनाने हैं। ये जानकारी समझ में आ गई होगी। मानिए सुप्रीम कोर्ट का जो ये जजमेंट है, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, इसके ऊपर क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।